आज हम लोग के तरफ बारिस हुआ है दोस्तों और बारिस हुआ है इसलिए हम लोग का खेत में भी पानी हो गया तो आज हम लोग रोपा रोपने का पलान कर रहे हैं और मैडम जी बीडा उखाड रही है और मैं जा रहा हूँ ट्रेक्टर बुलाने ट्रेक्टर मिलना थोड़ा मुस्किल है क्योंकि एक साथ सभी का खेत में पानी हो गया है और सभी का बीडा भी तयार है तो चलिए आगे देखते हैं ट्रेक्टर मिलता है कि नहीं और अगर ट्रेक्टर मिल जाएगा तो आज ही कादो कराएंगा राज ही रोपेंगे और नहीं मिला तो कल करेंगे आज पानी आया है इसलिए आज हम लोग रोपा रोप हैंगे अलो जाटब रही है और मैं जार रहां हो पेक्टर को बुलाने तो आज पानी हो गया है खेत में दोस्तों तो आज हम लोग आ गये हैं रोपा रोपने वीडिया उखाड ली है उसके बाद टेप्टर बोला के लातो करके रोपा रोपना है आचनक सभी की खेतों में पानी हो जाने की करद टेक्टर का मारा मारी है वो बोर रहा है मेरा जोत्तो वो बोर रहा है मेरा जोत्तो इस टेक्टर के पास मैं गया था तो इसमें भी बहुत सारे नंबर लगे हुए हैं आप देखते हैं कितना देर में टेक्टर मिचता है इस टे सकटर के पीछे 45-56 अदंवी का नंबर लगा हूआ है आप हाए भार अम लोग देखते हैं हम लोग दोटा पाता है कि नहीं नंबर लगता है कि अगर जुथ जाएगा तो रोपेंगा आज नहीं तो कल कादो करके कल ही रोपेंगे यहां दूसरा यह गावाला कहीं यह खेत कादो हो रहा है और उधर कादो हो रहा है और इदर बगूला लोग मचली पकड़ रहे हैं दवड़ दवड़ के सफेद सफेद इन बगूलों को मचली पकड़ने में खुबमा जा रहा है नजदिक आ जाता है टेक्टर के पास आदमी के पास भी बिलकुल नहीं डरता है और इधर मेरी मेम साब बीड़ा को तो खाड़ दे रही है और अभी तक खेत जुटाया नहीं है ये रहा हम लोग का खेत जो नहीं जुटाया है और नेचे हम लोग का भाई लोग का है उनका कादो हो चुका है और बगल में ही कुछ गाउं के भावियां रुपा रुप रहे हैं का ओव गाव गहा है नहीं है उनका ओव नहीं है रहा है ट्रेक्टर नहीं मिलने के कारण आज हम लोग का खेत कादो नहीं हो पा रहा है तो अब हम लोग कल कादो करवाएंगे तो वीडियो देखने के लिए वीडियो पूरा देखने के लिए सभी को धन्यवाद तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं कल रोपा रोपाई के साथ तब तक के लिए सभी को धन्यवाद